नमस्कार आप देख रहे हैं नीशन वन और मैं हूँ आपके साथ रिशे भाग जहां एक तरफ सरकार महिलाओं के सम्मान और सुरक्षा की बाते करती है तो वहीं दूसरी तरफ भाश्पा का एक नेता सरेया महिला पर गालियों की ऐसी बोचार कर रहा है कि वहां मौजूद लोग सुन कर सन रह गए है इतना ही नहीं महिलाओं को चार आदमियों के सामने धक्का देकर बुरी तरह से अपमानित भी कर रहा है दरसल यूपी के नॉइडा में बीजेपी नेता श्रीकान त्यागी एक महिला को उसे उसकी हैसियत बता रहे है ये नेता लोग आखर ये क्यों भूल जाते हैं कि उनकी खुद की हैसियत आमजनता से बनती है आमजनता ही उन्हें बनाती है और वक्त आने पर अर्ष से फर्ष तक का रास्ता भी दिखा देती है बीजेपी मले श्रीकान त्यागी जिस विजियो में महिला और उसके बच्चे और पती को घटिया गाली दे रही है उसे बिना बीप लगाए हम आपको सुना भी नहीं सकते तो ज़रा सोचिए ये महिला तो जिल्लत का सामना खुद अकेले डटकर कर रही है अब सवाल ये है कि बीजेपी मले श्रीकान त्यागी महिला के साथ ऐसा क्यों कर रही है महिला को धक्का दे रहे हैं गंदी गाल्या दे रहे हैं अबत्र टिपनी कर रहे हैं आखिर क्यों क्योंकि इसे गुरूर है उचे रसूख का इसे घमंड है भड़े नेताओं तक पहुँच का सत्ता के नशे ने इसे अंधा कर दिया है अगर आप वीडियो में नहीं समझ पाए हैं कि श्रीकान त्यागी महिला को क्या कुछ कह रहे हैं तो हम आपको बताते हैं महिला को गाली देते हुए श्रीकान त्यागी कहते हैं जानता हूँ तेरी हैसियत ये दो कौडी के गाड लेकर तू पेड उखाड देगी यहां ये मेरी प्रिमाइस है इस पर महिला पूछती है कि किसने कहा श्रीकान त्यागी कहते हैं अरे हमने खरीदी है तो महिला रजिस् महिला को धका देने लगते हैं महिला के बच्चे और पती को गंदी गाली देते हैं और उसे कहते हैं तू चल यहां से चवन्नी छाप लुगाई हो गया ना अब हट यहां से जी हां ये मधूर शब्द है बीजेपी नेता के श्रीकान त्यागी आगे कहते हैं तेरे पती को भी जानता हूं और इसके बार नेता जी गंदी गाली का इस्तमाल करते हैं महिला को कहते हैं तू भाग कर आई थी ना मैं सब जानता हूं तेरे बारे ये तमाम शब्ध हैं भाश्पा के मले श्रीकान त्यागी के हलाकि जानकारी है कि श्रीकान त्यागी पर मुकदमा तर्ज कर द रोपी ओजल्द गिरफतार कर कठोर दंडात्मक कारवाई करने की भी बात कही गई है। अश्लील गालिया देने वाला श्रीकान त्यागी इस समय फरार है उसके खलाव टीम गठित की गई है और श्रीकान त्यागी के सभी संभाविट ठिकानों पर भी छापे मारी की जा रही है। चली तो फिल हाल के इस रिपोर्ट में इतना ही देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रही है हमारे साथ और देखते रही है नेशन बन